मुझे जाए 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 सेहत मन होंगे वेलकम और वेलकम बेक टो माई चैनल अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज पहले सब्सक्राइब कर दीजिए फिर चलते हैं व्लॉग की तरफ तो आज के इस व्लॉग में हम जा रहे हैं सोनिया के घर और वहाँ पर हम बार्बीक्यू पार्टी करने वाले हैं और एक्चली ये थर्ड इद डे का रिकॉर्डिंग है तो यहाँ पर हमारी गैदरिंग होगी और साथ साथ में हम बहुत सारा फन करने वाले हैं तो आप इस वीडियो के एंड तक जुड़े रहिए सो यहाँ पर पहुंचने के बाद हमने पहले ग्रीटिंग की एक दुसरे के साथ और उसके बाद थोड़ी देर हमने वेट किया ताकि हमारे बाकियो फ्रेंड भी आ जाए और यह है मेरा इद का आउटफिट मुझे इस कलर कॉम्बिनेशन में कोई ड्रेस बनवाने का काफी टाइम से मन था तो मैंने सोचा कि इस इद में मैं जरूर बनवा लेती हूं तो यह शिफॉन का कपड़ा है फैबरिक शिफॉन का है और इस पे मैंने वाइट लेस लेके इस तरीके से डिजाइनिंग से बनवाया है टेलर से सिंपल सा है बट मुझे अच्छा लग रहा था तो मैंने बनवा लिया और यहाँ पर हम बार्बीक्यू ग्रिलिंग ट्रे लेकर टेरिस पे आ गए थे और यहाँ पर काईस कोल जला रहा था और हम सब वहीं पर बैटके थोड़ा चाई का वेट कर रहे थे ताकि हम चाई पिए और जब तक यह पर्पैर होता है हमने बहुत सारी बाते की वैसे टर्ण बाई टर्ण कभी इनायात कभी काईस और कभी लीजा कोल को जला रहे थे और उलट पुलट कर रहे थे प्रिपैर कर रहे थे लेकिन सबसी ज्यादा लीजा ने हमको उस दिन हेल्प किया इस काम में एविन पूरा सेकना और बनाना सब लीजा नहीं किया था उस दिन तो थैंक्यू सो मच लीजा अगर आप देख रहे हो ये वीडियो वैसे लीजा बहुत परफेक्ट है इस काम में क्यूंकि उसकी बहुत प्रैक्टिस रह चुकी है और निजार और मुईस भी आ गए थे बस इनका ही वेट हो रहा था तो फाइनली ये लोग भी आ गए और जितने आपको लोग दिख रहे हैं बस हम लोगों की गैदरिक थी आज बाइदवे उस दिन मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा था क्यूंकि दिन के टाइम पे और शाम में बारिश हुई थी तो इसलिए बारिश रुख जाने के बाद ठनी ठनी हमाय चल रही थी हलकी फुलकी जिसको हम एंजॉय कर रहे थे और फिर ग्रीन टी आ गई थी तो हम ग्रीन टी पीने लग गए थे वैसे भी मौसम इतना अच्छा हो रहा था तो ग्रीन टी को हमने डबल एंजॉय किया और इसके साथ साथ मैं आपको जैसे बहुत दफा बता चुकी हूं के हमारी जो गैदरिंग्स होती है या जो हमारे कल में कोई भी मीटिंग होती है गैदरिंग होती है सिंपली हम मिलने भी जाते कई पर तो ग्रीन टी तो कमपल सरी होता है और यहां पर अल्मोस्ट बन चुका था सब रेड़ी था बस यह थर्ड लास्ट स्टिक्स थे जिसका हम वेट कर रहे थे के बन जाए और इसके बाद हम नीचे गर्राइब होती है जर पर चले गए थे और यहां पर सुनिया सब कुछ प्रिपेर कर रही थी किचन में और मैं चलेगी अपनी व्लॉगिंग करने के लिए और यहां पर खाना लग चुका था और मैंने सोचा पहले मैं अपना शूट ले लूँ उसके बाद मैं खाने बैट जाओं बाद वे चिकन बार्बेक्यू भी बहुत टेस्टी बना था और इसके साथ साथ जो चक्नी बनी थी वो तो बहुत ही ज्यादा इस्पेशल था जो हमको नॉर्मली चाहिए होता है जैसे बहुत थीका भी नहीं और बहुत ही फीका भी नहीं मीडियम जो चाहिए होता है हमें टेस्ट वो उसी टैप का था एविरिज था और हमें हम सबको ही वो पसंद आया सबकुछ ही बहुत पसंद आया तो थैंक्यू सो मच सोनिया इतना मज़ेदार खाना बनाने के लिए मज़ेदार सा चट्टी बनाने के लिए और इतना बार हमने एक या देर घंटा तो सिर्फ गपशप की हैं यहां के बाते की खुब हसी मज़ा की हैं हमने और उस पूरे दोरान हम मुबाइल यूज करना या मैं व्लॉगिंग करना ही भूल चुकी थी हमने इतना एंजॉई किया उसके बार फिर सोनिया हमारे लिए छोड़ा आइसक्रीम लाई और हमने आइसक्रीम खाया वो लखड़ी जो सबसे अलग है तुम इसमें बदल जाओगे तुम इस तना मुझे चाहोगे तुम इसना प्यार करोगे तुम यह इकरार करोगे है पिर महभूल मेरे सनम शक्रिया महलवाने करम मेरे महभूल मेरे सनम और फिर हमने सोचा के हम गेम्स खेल लेते हैं दो तिन गेम्स खेले हम लोगों ने जिसमें तो कुछ-कुछ तो इतना फ़नी हम मोमेंट्स हुए थे कि हम हस हस के ना बहुत बुरा हाल हो गया था हमारा और ये वाला गेम्स तो हम दोनों गेम्स हम तकरीबन फर्स टाइम ही खेल ले थे ये जिसमें तो हम बहुत थे ऐसे ही दीरे-दीरे हमारा friend circle थोड़ा सा कम होता जा रहा है क्योंकि turn by turn सब जा रहे है out of country. इन्सेंद खुट को चास्थ्टी आफ güçzeigt जा बतौर्स करते जो कि अळाफे है? कि बहुत कैंक। कि बहुत कि आसे हैं ? कि बहुत कि बहुत कि नहीं है? चापक झा तिनमशली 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 झा जोते हैं क्रveड़ा असले जोते हैं झालँ तिनमशली तिनमशली झालँ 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 तिनमशárias पानी में गई पानी में गई पानी में गई चपट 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 और इस गेम के एंड तक निजार और मुईज ही बच गए थे और दोनों में से कोई भी नहीं हा रहा था दोनों ही दोनों बहुत अच्छा खेल रहे थे एंड तक बट हमको रोकना ही पड़ा तो इसलिए दोनों के दोनों जीत गए साथ और बस आज के लिए सर्फ इतना आप सब लोग अपना बहुत खयाल रखिये और उमीद करती हूँ कि आपको मेरे ये वलोग अच्छा लगा होगा और आपकी खुद की भी ईद अच्छी गुजरी होगी जो लोग ईद मनाते हैं तो मिलते हैं नेक्स वलोग में आप सब लोग अपना बहुत खयाल रखिये ताटा बाई बाई टेक केर